Current affairs funda में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अभिषेक शर्मा और आज के इस वीडियो सेशन में हम 6 अगस्त तक के सभी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स कवर करने वाले हैं। हमेशा की तरह आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, आज भी आपको काफ़ी कुछ जानने के लिए मिलेगा। साथ ही गाइस, इस सेशन को शुरू करने से पहले आप सभी को बताना चाहूँगा, यदि आप हमारे daily current affairs PDF, weekly PDF और मंथली PDF चाहते हैं तो इस वीडियो के फर्स्ट कमेंट में या फिर डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक करके पा सकते हैं। साथ ही आप गूगल प्ले स्टोर से करंट अफेयर्स फंडा ऐप को भी इंस्टॉल कर लीजिए, क्योंकि जो भी हमारा PDF मटेरियल है जिसमें आपको करंट अफेयर्स के साथ साथ स्ट्रेटेजी के भी प्रोवाइड कराते हैं, ये सभी मटेरियल आपको हमारी करंट अफेयर्स फंडा ऐप पर ही उपलब्ध हो पाएगा। हमारे PDF कोर्स संबंधी यदि आपका कोई भी डाउट है, कुछ भी आप पूछना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। तो चलिए फिर करते हैं शुरुआत इस वीडियो सेशन की। The eighteenth India US joint military exercise Yudh Abhyas is scheduled to be held in October 2022 in which state of India? पूछ रहे हैं अठारहवां भारत अमेरिका संयुक्त सैन्य अभ्यास, जिसका नाम युद्ध अभ्यास है, यह अक्टूबर 2022 में भारत के किस राज्य में आयोजित होने वाला है? ऑप्शंस आपके सामने हैं, सही आंसर ऑप्शन डी है उत्तराखंड। तो देखिए, इंडिया और यूएस इन दोनों की ही बीच में मिलिट्री एक्सरसाइज होने वाली है उत्तराखंड के औली में 14 से 31 अक्टूबर के बीच में। ये जो युद्ध अभ्यास है, इस एक्सरसाइज का ये 18वां एडिशन होगा। तो एडिशन आपको याद रखना है, एक्सरसाइज का नाम याद रखना है, युद्ध अभ्यास किन के बीच में है, इंडिया और यूएस के बीच में। कहाँ पर हो रही है इस साल? उत्तराखंड के औली में। Recently, 10 new wetlands from India have been added to the Ramsar sites list. What is the total Ramsar sites tally so far in India? हाल ही में भारत के 10 नए आर्द्रभूमि को रामसर स्थलों की सूची में जोड़ा गया है। भारत में अब तक रामसर स्थलों की कुल संख्या कितनी है? ऑप्शंस आपके सामने है, सही आंसर ऑप्शन बी है 64। आपको जानना चाहिए, हाल ही में भारत ने 10 मोर रामसर साइट्स को डेजिग्नेट किया है और इस तरह से भारत में रामसर वेटलैंड्स की संख्या 64 यानी कि 64 हो गई है। आपको जानना चाहिए, इन 10 नई रामसर साइट्स में 6 तमिलनाडु से हैं और कर्नाटक, गोवा, मध्य प्रदेश और उड़ीसा इन राज्यों से एक एक रामसर साइट इंक्लूड की गई है, यानी कि एक एक वेटलैंड को रामसर साइट डिक्लेयर किया गया है। इस तरह से भारत में टोटल एरिया जो इन वेटलैंड्स का हो गया है ये 12,50,361 हेक्टेयर्स का हो गया है। नाम देखेंगे, महत्वपूर्ण रहेंगे, इंडिविजुअल नाम पूछ सकते हैं आपसे। तमिलनाडु में देखें किस किस को मिला है, तो ये है Udayamarthandapuram bird sanctuary, Koonthankulam bird sanctuary, Vellode bird sanctuary, Vedanthangal bird sanctuary, Gulf of Mannar marine biosphere reserve and Vembanur wetland complex. तो ये सभी तमिलनाडु से हैं। कर्नाटक से देखें रंगनथित्तु बर्ड सेंचुरी, गोवा से नंदलेक, मध्य प्रदेश से सिरपुर वेटलैंड और उड़ीसा से सतकोशिया। तो यहाँ पर इंडिविजुअल भी आपसे पूछ सकते हैं कि वेम्बनूर वेटलैंड कॉम्प्लेक्स कहाँ पर है, या हाल ही में रामसर साइट का दर्जा मिला है ये किस राज्य में है। इस तरह से नंदा लेक भी पूछ सकते हैं किस राज्य में है, तो ये भी आपको जानना चाहिए। रामसर साइट के बारे में हमने हाल ही में डिटेल में पढ़ा था कि क्या है, कब ये साइन हुआ था। बाकी आपको एक पॉइंट इसमें ये जान लेना चाहिए कि रामसर साइट डिक्लेयर करने के नाइन क्राइटेरिया होते हैं, जैसा कि रामसर कन्वेंशन ऑफ 1971 में डिफाइंड है, और उनमें से यदि कोई एक भी क्राइटेरिया कोई वेटलैंड फुलफिल करता है तो उसको रामसर वेटलैंड का दर्जा दिया जा सकता है। Indian wrestler Bajrang Punia bagged gold medal at Commonwealth Games 2022 in which weight category? भारतीय पहलवान बजरंग पुनिया ने कॉमनवेल्थ गेम्स यानी कि सी डब्ल्यू जी 2022 में किस भार वर्ग में स्वर्ण पदक जीता? ऑप्शंस आपके सामने है, सही आंसर ऑप्शन बी है 65 केजी। तो देखिए भारतीय रेसलर हैं बजरंग पुनिया, झाझर हरियाणा से आते हैं। इन्होंने कॉमनवेल्थ गेम्स से अपना दूसरा कंजिक्यूटिव गोल्ड मेडल जीता है। कंजिक्यूटिव मतलब लगातार दूसरा, यानी कि इससे पहले जो कॉमनवेल्थ गेम्स हुए होंगे उसमें भी इन्होंने गोल्ड मेडल जीता था, ये इस लाइन का मतलब है। तो देखिए इन्होंने कॉमनवेल्थ गेम्स 2022 में 65 केजी वेट कैटेगरी में कनाडा के लैचलन मैकनील को हरा दिया है और इसी के साथ गोल्ड मेडल जीता है। आपको जानना चाहिए इन्होंने अपना पहला गोल्ड मेडल कॉमनवेल्थ गेम्स में साल 2018 में जीता था। ओवरऑल अगर हम इनकी परफॉर्मेंस की बात करें कॉमनवेल्थ गेम्स की, तो ये इनका तीसरा मेडल है, क्योंकि 2014 के जो कॉमनवेल्थ गेम्स हुए थे वहाँ इन्होंने सिल्वर मेडल जीता था। इसलिए कहा गया है consecutive gold medal, second consecutive gold medal, क्योंकि गोल्ड दो बार जीते हैं और सिल्वर एक बार जीता है 2014 में। बात करते हैं साक्षी मलिक की, रोहतक हरियाणा से आती हैं। इन्होंने 62 केजी वेट कैटेगरी में गोल्ड मेडल जीत लिया है कॉमनवेल्थ गेम्स में। आपको बता दें साल 2014 में इन्होंने सिल्वर मेडल जीता था, 2018 के कॉमनवेल्थ गेम्स में इन्होंने ब्रॉन्ज मेडल जीता था। बात करते हैं एक और रेसलर की, अंशु मलिक, जिंद हरियाणा से आती हैं। इन्होंने सिल्वर मेडल जीता है और क्योंकि ये फाइनल में जो ये उदुनायु फोलासिड हैं इनसे हार गई और इसलिए इन्होंने सिल्वर मेडल जीता है 57 केजी इवेंट में। बात करते हैं इंडियन रेसलर दीपक पुनिया की, झाझर हरियाणा से आते हैं। इन्होंने पाकिस्तान के मोहम्मद इनाम को 86 केजी कैटेगरी में हरा दिया है और गोल्ड मेडल जीत लिया है। बात रेसलिंग की ही हो रही है और दीपक पुनिया अपना पहला कॉमनवेल्थ गेम्स खेल रहे हैं और इसी में इन्होंने गोल्ड मेडल भी जीत लिया है।
What was India's financial inclusion index FI index for the year ended March thirty first twenty twenty two? इकतीस मार्च 2022 को समाप्त वर्ष के लिए भारत का वित्तीय समावेशन सूचकांक एफआई सूचकांक क्या रहा? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन सी है 56.4। देखिए, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने कहा है कि 31 मार्च 2022 को ख़त्म होने वाला जो ये फाइनेंशियल ईयर रहा, इसमें इंडिया का फाइनेंशियल इंक्लूजन इंडेक्स यानी कि एफआई इंडेक्स ये 56.4 रिकॉर्ड किया गया। इससे पहले वाले साल में 2021 में 53.9 था। आपको जानना चाहिए ये जो इंडेक्स है ये बताता है कि फाइनेंशियल इंक्लूजन किस स्तर तक पहुंच गया है, इसके बारे में इन्फो इन्फॉर्मेशन देता है। और 0 से 100 के बीच में यहाँ पर स्कोर रहता है। 0 का मतलब कंप्लीट फाइनेंशियल एक्सक्लूजन और 100 इंडिकेट करता है फुल फाइनेंशियल इंक्लूजन। आपको जानना चाहिए इसमें तीन पैरामीटर्स हैं एफआई इंडेक्स में। एक तो है एक्सेस जिसका 35% वेटेज है पूरे इंडेक्स में, दूसरा है यूजेस जिसका 45% वेटेज है, तीसरा है क्वालिटी जिसका 20% वेटेज है। आपको जानना चाहिए index Reserve Bank of India द्वारा क्रिएट किया गया, कोई भी बेस ईयर इसमें नहीं है और ये हर साल जुलाई के महीने में पब्लिश किया जाता है। Long jumper Murali Sreeshankar has created history by becoming the first Indian male athlete to win silver medal in long jump at Commonwealth Games. He hails from which state? Long jumper Murali Sreeshankar ने कॉमनवेल्थ गेम्स में लॉन्ग जंप में सिल्वर मेडल जीतने वाले पहले भारतीय पुरुष एथलीट बनकर इतिहास रच दिया है। वह किस राज्य से आते हैं? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन ए है केरल। तो देखिए लॉन्ग जंपर हैं मुरली श्रीशंकर, पलक्कड़ केरल से आते हैं और ये फर्स्ट इंडियन मेल एथलीट बन गए हैं जिन्होंने कॉमनवेल्थ गेम्स में सिल्वर मेडल जीता है लॉन्ग जंप में। तो इन्होंने 8.08 मीटर की अपनी जंप यहाँ पर लगाई है और सिल्वर मेडल जीता है। हालांकि इनका जो नेशनल रिकॉर्ड है वो 8.36 मीटर्स का है। South Korea, the United States and which country participated in biennial Pacific Dragon exercise off the coast of Hawaii? दक्षिण कोरिया, अमेरिका और किस अन्य देश ने हवाई तट पर द्विवार्षिक प्रशांत ड्रैगन अभ्यास में भाग लिया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन सी जापान है। तो देखिए साउथ कोरिया, यूनाइटेड स्टेट्स और जापान, इन्होंने हवाई कोस्ट पर एक जॉइंट जॉइंट मिलिट्री एक्सरसाइज में पार्टिसिपेट किया है। ये एक बाइनियल एक्सरसाइज है, दो साल में एक बार होती है। नाम है इसका पैसिफिक ड्रैगन एक्सरसाइज। इसमें ऑस्ट्रेलिया और कनाडा ने भी पार्टिसिपेट किया है इस बार। जनरली ये इन तीन कंट्रीज़ के बीच में होती है।
India's badminton mixed team lost to which country to settle for silver medal at the 2022 Commonwealth Games? Bharat की बैडमिंटन मिश्रित टीम 2022 की सीडब्ल्यूजी में किस देश से हारकर रजत पदक से ही संतोष करना पड़ा? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन ए है मलेशिया। तो देखिए इंडियन बैडमिंटन टीम का जो मिक्स्ड ग्रुप मैच हुआ इसमें इन्होंने सिल्वर मेडल जीता है कॉमनवेल्थ गेम्स 2022 में, क्योंकि फाइनल में इन्हें मलेशिया ने हरा दिया। Which country will host the International Dairy Federation World Dairy Summit 2022? पूछ रहे हैं कि कौन सा देश अंतर्राष्ट्रीय डेयरी महासंघ विश्व डेयरी शिखर सम्मेलन 2022 की मेजबानी करेगा। सही आंसर ऑप्शन ए है इंडिया। आपको जानना चाहिए 12 से 15 सितंबर के बीच ग्रेटर नोएडा उत्तर प्रदेश यानी कि न्यू दिल्ली एनसीआर में भारत इंटरनेशनल डेयरी फेडरेशंस का वर्ल्ड डेयरी समिट 2022 इसको होस्ट करेगा। इसका थीम रहेगा dairy for nutrition and livelihood. Amul और नंदिनी ये इसके स्पॉन्सर्स हैं, साथ ही मदर डेयरी प्रिंसिपल स्पॉन्सर रहेगा इस इवेंट के लिए। बाकी आपको जानना चाहिए नेशनल डेयरी डेवलपमेंट बोर्ड के चेयरमैन मीनेश शाह हैं। SEBI has restructured its advisory committee on market data. The committee will now have how many members? SEBI ने बाजार के आंकड़ों पर अपनी सलाहकार समिति का पुनर्गठन किया है। समिति में अब कितने सदस्य होंगे? सही आंसर ऑप्शन बी है 20। आपको जानना चाहिए सेबी यानी कि Securities and Exchange Board of India, इसने मार्केट डेटा पर अपनी एक एडवाइजरी कमेटी को रिस्ट्रक्चर्ड किया है। तो जो भी सिक्योरिटीज़ मार्केट डेटा है उससे उससे उसके संबंधित जो एक्सेस है, जो प्राइवेसी है, उस पर ही अपने पॉलिसी मेजर्स देंगे। उसी संबंधित ये कमेटी बनाई गई है। इसको रिस्ट्रक्चर्ड किया गया। रिस्ट्रक्चर मतलब कुछ लोग शामिल किए जाते हैं, कुछ हटाए जाते हैं, ठीक है, संख्या घटती बढ़ती रहती है, उसको बोलते हैं कमेटी रिस्ट्रक्चर, रिस्ट्रक्चर करना। तो अब इसमें 20 मेंबर होंगे, पहले इसमें 21 मेंबर थे कमेटी में। और साथ ही सेबी ने जो है एनएससी के फॉर्मर एमडी एंड सीईओ है विक्रम लिमये, इनके बदले न्यूली अपॉइंटेड जो चीफ हैं आशीष कुमार चौहान, इनको इंक्लूड किया है। बाकी इस कमेटी के चेयरपर्सन एस साहू हैं, जो कि Insolvency and Bankruptcy Board of India के फॉर्मर चेयरपर्सन हैं। यहाँ पर आपको सेबी के बारे में भी जान लेना चाहिए। सेबी इसको 12 अप्रैल 1988 को as a non statutory body के रूप में कॉन्स्टिट्यूट किया गया था through a resolution of Government of India. उसके बाद साल उन्नीस सौ बयानवे में Securities and Exchange Board of India को स्टैब्लिश किया गया एज अ स्टैट्यूटरी बॉडी। और ये कब से लागू हुआ पूरी तरह से? 30 जनवरी उन्नीस सौ बयानवे से। इसकी चेयरपर्सन माधवी पुरी बूच हैं।
Which Indian ship participated in the maritime partnership exercise with France recently in the North Atlantic Ocean? हाल ही में उत्तरी अटलांटिक महासागर में फ्रांस के साथ समुद्री साझेदारी अभ्यास में किस भारतीय जहाज ने भाग लिया? सही आंसर ऑप्शन सी है आईएनएस तरकस। तो देखिए आईएनएस तरकस ने यहाँ पर फ्रेंच नवल शिप के साथ नॉर्थ अटलांटिक ओशन में मैरीटाइम पार्टनरशिप एक्सरसाइज की है और फ्रांस की ओर से ये एफ एन एस सोमे ने पार्टिसिपेट किया। आपको जानना चाहिए इसी इसी अभी हाल ही में 29 जुलाई को आईएनएस तरकस ने अपना जो डिप्लॉयमेंट है मेडिटेरियन सी के मेडिटेरियन सी वाले रीजन में इसको कंप्लीट कर दिया है और अब ये चलती है अटलांटिक की ओर। और इसने हाल ही में जो royal Morocco naval ship Hassan two है इसके साथ भी एक partnership maritime partnership exercise conduct की है। Who has been appointed as the new CFO of Bharat Pay? Bharat Pay के नए सीएफओ के रूप में किसे नियुक्त किया गया? सही आंसर ऑप्शन ए है नलिन नेगी। तो देखिए फिनटेक प्लेटफॉर्म है भारत पे, सभी आप नाम जानते हैं इसका। इन्होंने एसबीआई कार्ड के सीएफओ नलिन नेगी को अपना सीएफओ बनाया, यानी कि चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर बनाया है। इससे पहले किसके फाइनेंशियल ऑफिसर थे ये? एसबीआई कार्ड के। भारत पे के बारे में आप जानते हैं सीईओ सुहेल समीर हैं, को फाउंडर शाश्वत नकरानी है और हेडक्वार्टर्स दिल्ली में है। GST registered businesses with annual turnover of rupees 10 crore will have to generate e-invoices for B2B transactions from October 1st. 10 crore रुपए के वार्षिक टर्नओवर वाले जीएसटी पंजीकृत व्यवसाय को 1 अक्टूबर से बी टू बी लेन देन के लिए ई चालान जनरेट करना होगा। आपको जानना चाहिए 1 अक्टूबर से जो जीएसटी रजिस्टर्ड बिजनेसेस हैं जिनका टर्नओवर 10 करोड़ या इससे ज़्यादा का है, उन्हें अपने बी टू बी ट्रांजैक्शन यानी कि बिजनेस टू बिजनेस ट्रांजैक्शंस के लिए ई इनवॉइसेस जनरेट करने होंगे। पहले ये जो सीमा थी ये 20 करोड़ रुपए या इससे ज़्यादा तक की थी, लेकिन अब इस, इस, इसको और वाइड किया जा रहा है, इस क्राइटेरिया को, इसलिए अब 10 करोड़ या इससे ज़्यादा कर दी गई है। Mithilesh Chaturvedi who passed away recently was a well known personality in which field? Mithilesh Chaturvedi जिनका हाल ही में निधन हो गया, किस क्षेत्र में एक प्रसिद्ध व्यक्तित्व थे? सही answer option D film industry है। आपको जानना चाहिए मिथिलेश चतुर्वेदी जो लखनऊ उत्तर प्रदेश से बिलोंग करते हैं, इनका हाल ही में निधन हो गया है 67 की एज में। ये काफ़ी जाने माने Indian film and theatre actor रहे हैं। The Indian Oil Corporation Limited signed an MOU with which country for emergency supply of petroleum goods? Indian Oil Corporation Limited ने पेट्रोलियम सामानों की आपातकालीन आपूर्ति के लिए किस देश के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए? सही आंसर ऑप्शन डी बांग्लादेश है। तो देखिए इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन लिमिटेड ने एक एमओयू साइन किया है Bangladesh roads and highways department के साथ, और जिसके तहत बांग्लादेश को इमरजेंसी सप्लाई प्रोवाइड कराई जाएगी पेट्रोलियम गुड्स की।
बाकी आपको जानना चाहिए आईओसीएल के चेयरमैन श्रीकांत माधव वैद्य हैं, हेडक्वार्टर्स न्यू दिल्ली में है। Which state has launched Chief Minister Equal Education Relief Assistance and Grant यानी कि Chirag scheme for EWS students? किस राज्य ने ईडब्ल्यूएस छात्रों के लिए मुख्यमंत्री समान शिक्षा राहत सहायता और अनुदान चिराग योजना शुरू की? सही आंसर ऑप्शन बी हरियाणा है। देखिए हरियाणा के चीफ मिनिस्टर मनोहर लाल खट्टर की जो गवर्नमेंट है, इन्होंने हाल ही में चिराग स्कीम लॉन्च की है। चिराग मतलब Chief Minister Equal Education Relief Assistance and Grant. तो इसके तहत वो सभी बच्चे जिनके पेरेंट्स की जो एनुअल इनकम है वो 1.8 लाख रुपीस से कम की है, उनको प्राइवेट स्कूल्स में दाखिला दिया जाएगा सेकंड क्लास से ट्वेल्थ क्लास तक। और इसके तहत गवर्नमेंट क्या करेगी, उनकी फ़ीस रिम्बर्स करेगी। यानी कि गवर्नमेंट क्लास सेकंड से क्लास फिफ्थ तक हर एक स्टूडेंट की जो फ़ीस है वो 700 पर स्टूडेंट हरियाणा सरकार देगी, और जो आपकी छः से आठ तक हैं उनके नौ सौ रुपये पर स्टूडेंट हरियाणा सरकार देगी। और उसके बाद फिर क्लास नाइन्थ से ट्वेल्थ तक जो भी स्टूडेंट्स हैं उनकी फ़ीस ग्यारह सौ पर स्टूडेंट देगी। हालांकि स्कीम समझ में नहीं आई, मतलब अपने स्कूल को अच्छा करने से तो गए और भी प्राइवेट स्कूल में डाल रहे हैं और भी उस चीज़ को प्रोत्साहन दे रहे हैं कि जो जिनकी इनकम 1.8 लाख से कम है, जो सरकारी स्कूल में पढ़ रहे हैं, उनको प्राइवेट स्कूल में डाला जाएगा। आप अपना इंफ्रास्ट्रक्चर अच्छा कीजिए ना सरकारी स्कूल का। खैर हाल ही में हमने देखा था कि हरियाणा के सीएम खट्टर ने smart e beat system launch किया है गुरुग्राम पुलिस के लिए, और इसी के साथ हमने देखा था हरियाणा के बारे में जो बेसिक जानकारी है। What is the repo rate as announced by Reserve Bank of India Governor Shaktikanta Das in the bi-monthly monetary policy? भारतीय रिजर्व बैंक के गवर्नर शक्तिकांत दास द्वारा द्विमासिक मौद्रिक नीति में घोषित रेपो दर क्या है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन सी है 5.40%। देखिए इस तरह के जो इमेजेस होते हैं वो टेलीग्राम पर आपके साथ शेयर करता हूँ, आसानी आसानी रहती है पढ़ने में और तुरंत आप इसको कैच भी कर लेते हैं। तो टेलीग्राम ज्वाइन कर लिया कीजिए, वहाँ पर डेली मैं कुछ ना कुछ आपके साथ शेयर करता रहता हूँ जो आपके लिए इंपॉर्टेंट रहता है। Current affairs funda नाम से ही है चैनल। चलिए देखते हैं। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के गवर्नर शक्तिकांत दास ने bi monthly monetary policy announce की है और रेपो रेट को 50 बेसिस पॉइंट्स तक बढ़ा दिया है और अब कितना हो गया ये 5.40%। रेपो रेट आप सभी जानते हैं, जो बैंक हैं वो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया से अपनी सिक्योरिटीज़ सेल करके जो पैसा लेते हैं जिस रेट पर, उसे बोलते हैं रेपो रेट। या आप कह सकते हैं रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया जिस रेट पर बैंकों को उधार देता है, है ना, उनके सिक्योरिटीज़ के बदले, उसको रेपो रेट बोलते हैं। तो अब देखिए अगस्त 2019 के बाद से ये अब जो है हाईएस्ट रेपो रेट बन गई है, यानी कि प्री पेंडेमिक लेवल पर पहुंच गई है। पेंडेमिक के बाद रेपो रेट कम हुई, लेकिन अब जो है फिर से अपने हाईएस्ट लेवल पर पहुंच गई है अगस्त 2019 के बाद से। अच्छा, एमपीसी मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी के मेंबर हैं ये प्रोफेसर जयंत वर्मा, इन्होंने इस पॉलिसी से जो है डिसएग्री किया है। बाकी स्टैंडिंग डिपॉजिट फैसिलिटी रेट ये 5.15% किया गया है। मार्जिनल स्टैंडिंग फैसिलिटी रेट और बैंक रेट ये 5.65% किए गए हैं। और रियल जीडीपी ग्रोथ फोरकास्ट आप देख सकते हैं चारों क्वार्टर्स के लिए। और जीडीपी ग्रोथ फोरकास्ट फॉर 2022-23 ये 7.2% इन्होंने रिटेन रखा है। Real GDP growth for quarter one 2023-24 के लिए बताया गया है 6.7%। रिटेल इन्फ्लेशन फोरकास्ट भी इन्होंने 6.7% ही रखी है 2022-23 के लिए। और जो इन्फ्लेशन फोरकास्ट है सेकंड क्वार्टर के लिए ये बताइए 7.1%, ऐसी क्वार्टर थ्री क्वार्टर फोर के लिए बताई गई है। और 2023 के क्वार्टर वन के लिए भी बताई गई है, 2023-24 के लिए जो क्वार्टर फर्स्ट है 5%। साथ ही मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी ने कहा है कि अब ये लाइन पढ़िएगा, मैं महत्वपूर्ण है। MPC decided to stay focused on withdrawal of accommodative stance to absorb inflation. यानी कि मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी ने कहा है कि जो एकोमोडेटिव स्टांस हमने अपना अब तक अपनाया है कुछ टाइम से, पिछले कुछ अपनी रिपोर्ट्स में, ठीक है, तो उससे हम विड्रॉ कर रहे हैं, उससे अब हम दूर जा रहे हैं। एकोमोडेटिव स्टांस का मतलब क्या होता है? इसका मतलब ये होता है कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की चांसेस रहेंगे कि वो अपना इंटरेस्ट रेट कट करे, है ना। तो अब इस एकोमोडेटिव स्टांस से विड्रॉ कर रहा है, यानी कि अब आने वाले समय में कट नहीं करेगा और भी बढ़ाएगा, ऐसी उम्मीद है। यानी कि जो रेपो रेट है वो और बढ़ेगी, इसी इसका मतलब ये हुआ एकोमोडेटिव स्टांस से हम विड्रॉ कर रहे हैं। अगर ये कहता है कि हम सपोर्ट कर रहे हैं एकोमोडेटिव स्टांस को, इसका मतलब है कि हम अपने जो रेपो रेट है उसको कट करेंगे फ्यूचर में, है ना। तो ये आप समझ गए होंगे। अच्छा, अब ये देखिए जब रेपो रेट बढ़ती है इसका मतलब बैंक्स को आरबीआई से उधार लेने के लिए ज़्यादा चुकाना पड़ रहा है इंटरेस्ट रेट, तो बदले में बैंक भी क्या करते हैं, अब जो होम लोन है, ऑटो लोन है, जितने भी ये तरह के लोन हैं, तो इस पर जो ईएमआई है वो बढ़ जाती है। आइए आपको बात समझ में, तो ईएमआई बढ़ जाती है जब रेपो रेट आपका बढ़ता है, और जब रेपो रेट कट करता है तो उसकी सुविधा जो है इनमें लोन वगैरह पर भी ईएमआई कम हो जाती है। लेकिन एक बात होती है, जैसे अब रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने रेपो रेट बढ़ा दिया तो इसका फ़ायदा कस्टमर को किस रूप में मिलता है? एफडी के रूप में। जो फिक्स्ड डिपॉजिट होता है ना, उसके इंटरेस्ट रेट बढ़ जाते हैं, तो इस वक्त एफडी वगैरह खोलने में फिर फ़ायदा रहता है। ये तब की बात है यदि बैंक उस चीज़ को पास करे कस्टमर तक कि रेपो रेट बढ़ाए तो हम जो है एफडी पर इंटरेस्ट रेट भी बढ़ा देते हैं, है ना, तभी तो बैंक के पास पैसा आएगा।
एक, एक तरह का लालच होता है ना कि अब हम भी एफडी पर रेट बढ़ा रहे हैं ताकि हमारे पास पैसा आए और हम एफडी जो है खोलें लोगों की। तो I hope आप इस चीज़ को समझ गए होंगे। बाकी इन्होंने ये बताया कि करंटली फिस्कल ईयर 2022 में 4 अगस्त तक जो रुपी है ये यूएस डॉलर के अगेंस्ट 4.7% से डिवैल्यूड रहा है और भारत से जो लार्ज पोर्टफोलियो आउटफ्लो है ये 13.3 बिलियन यूएस डॉलर का रहा फिस्कल ईयर 23 में। और foreign exchange reserve of India ये फोर्थ लार्जेस्ट है इंटरनेशनली, यानी कि हमारे पास चौथे नंबर का सबसे बड़ा फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व है। Who has taken over as the chairman and managing director of state-run Oil India Limited? Oil India Limited के अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक के रूप में पदभार किसने संभाला? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन ए है रंजीत रथ। तो देखिए रंजीत रथ ये ऑयल इंडिया लिमिटेड जिसका हेडक्वार्टर्स दुलियाजन आसाम में है, इसके चेयरमैन एंड मैनेजिंग डायरेक्टर बनाए गए हैं। ये सुशील चंद्र मिश्रा को रिप्लेस कर रहे हैं। हाल ही में हमने देखा कि राजर्षि गुप्ता ये ओएनजीसी विदेश के एमडी बनाए गए हैं। Which of the following has engaged with Indian Railways to boost its delivery services in the country? निम्नलिखित में से किसने देश में अपनी डिलीवरी सेवाओं को बढ़ावा देने के लिए भारतीय रेलवे के साथ भागीदारी की है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन डी है अमेजॉन इंडिया। तो देखिए अमेजॉन इंडिया ने इंडियन रेलवेज के साथ पार्टनरशिप की है अपनी डिलीवरी सर्विसेज को बूस्ट करने के लिए। तो अब 110 इंटरसिटी रूट्स पर रेलवे की सहायता से अमेजॉन इंडिया अपने जो पैकेजेस हैं उनकी डिलीवरी कर सकता है। Who is the author of the book titled Madam President, a Biography of Draupadi Murmu? Madam President, a Biography of Draupadi Murmu नामक पुस्तक के लेखक कौन है? सही आंसर ऑप्शन डी है संदीप साहू। तो देखिए द्रौपदी मुर्मू जो कि इंडिया की यंगेस्ट प्रेसिडेंट हैं और फर्स्ट हैं जिन, जिनका जन्म इंडिपेंडेंस के बाद हुआ है, तो इनकी बायोग्राफी आने वाली है, ऐसा अनाउंस किया है पेंगुइन रैंडम हाउस इंडिया ने। इन्होंने बताया है कि इस बायोग्राफी का नाम होगा Madam President a biography of Draupadi Murmu. इसको लिखा है Bhubaneswar based senior journalist Sandeep Sahu ने। Which Indian firm made it made it into top 100 in the 2022 Fortune Global 500 list? 2022 Fortune Global 500 सूची में कौन सी भारतीय फर्म शीर्ष 100 में शामिल हुई? सही आंसर ऑप्शन डी है लाइफ इंश्योरेंस कॉरपोरेशन। देखिए फॉर्चून ग्लोबल 500 लिस्ट जारी हो गई है और इसमें भारत की लाइफ इंश्योरेंस कॉरपोरेशन यानी कि एलआईसी ये नाइन्टी एट्थ पोजीशन में रही है। ठीक है, इकलौती कंपनी है जो टॉप 100 में जगह बना पाई है। तो इसके रेवेन्यू और प्रॉफिट के बारे में दिया गया है। आगे बात करें रिलायंस की, तो रिलायंस 104वें नंबर पर रही है, इसमें 51 स्थानों की इसने जंप मारी है यहाँ पर। अच्छा, इस लिस्ट में टोटल 9 इंडियन कंपनीज हैं, 5 तो स्टेट ओन्ड है और 4 हैं प्राइवेट सेक्टर की। यहाँ पर इट लिखा हुआ है, इट।
अच्छा, ये लिस्ट में सबसे टॉप पर कौन है? वॉलमार्ट है, उसके बाद अमेजोन है और फिर है स्टेट ग्रिड, ये चाइना की है। तो ये शीर्ष तीन कंपनी है। इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन की बात करें तो ये एक सौ बयालीसवीं रैंक पर है। Oil and natural gas corporation ONGC की बात करें एक सौ नब्बेवीं रैंक पर है। इसमें दो टाटा ग्रुप फर्म्स भी हैं, टाटा मोटर्स ये तीन सौ सत्तरवें नंबर पर है, टाटा स्टील चार सौ पैंतीसवें नंबर पर है, राजेश एक्सपोर्ट्स ये चार सौ सैंतीसवें नंबर पर है, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया दो सौ छत्तीसवें नंबर पर है, भारत पेट्रोलियम कॉर्पोरेशन ये दो सौ पचानवेवें नंबर पर है। प्रीवियस असाइनमेंट क्वेश्चंस के आंसर देखेंगे। Who is the president of Taiwan? Answer is Tsai Ing Wen. Kakadu National Park is located in which country? Australia. Acinonyx jubatus jubatus is the scientific name of African cheetah. आप में से सबने चीता लिखा हुआ था, केवल पूरा बताइए अफ्रीकन चीता, क्योंकि एशियाटिक चीता का नाम ये होता है, है ना, और अफ्रीकन चीता का होता है ये। तो आप, आपको पता है कि नामीबिया से अफ्रीकन चीता आने वाले हैं भारत में कूनो नेशनल पार्क में, तो इसलिए ये महत्वपूर्ण बन जाता है कि आपको उसका साइंटिफिक नेम भी मालूम हो। Who assumed the additional charge of Director General of Indo-Tibetan Border Police? Doctor Sujoy Lal Thousand. On August 2, 2022, India organized Tiranga Utsav to mark 146th birth anniversary of Pingali Venkayya. और ये आंध्र प्रदेश में इनका जन्म हुआ था। Name the Al-Qaeda chief mastermind of the September 11, 2001 attack who was killed during a drone strike in Kabul by the US. Answer is Ayman al-Zawahiri. ISRO successfully launched 345 foreign satellites from 34 countries on board PSLV and has earned 279 million US dollar in foreign exchange by launching satellites for global clients. और आप में से कई स्टूडेंट्स ने बिल्कुल सही आंसर दिया है। इसी तरह से आप पार्टिसिपेट करते रहें। आज के असाइनमेंट क्वेश्चंस देखेंगे, महत्वपूर्ण है सभी। Fiordland National Park is located in which country? E Utthan portal is developed by which ministry? Muslim Women's Rights Day is observed every year on which day? CJI NV Ramana has recommended the name of which person as the new CJI of India? Former boxing world champion Johnny Famechon died at the age of 77. He was from which country? The central government withdrew which bill from the Lok Sabha saying it will bring a fresh one? हाल ही में एक बिल विड्रॉ किया है सेंट्रल गवर्नमेंट ने, नाम बताना है। The Competition Commission of India approved acquisition of 11.43% stake in Tata Power Renewable Energy Limited by which company? The CCI approved acquisition of Citibank and Citicorp Finance Limited's undertakings by which bank in rupees 12,325 crore under section 31(1) of Competition Act 2002. तो इन आठ क्वेश्चंस के आंसर आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। सभी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। देखिए कमेंट करेंगे तो याद रखेंगे हमेशा के लिए, है ना, ये फ़ायदा रहता है कमेंट करने का, आप सभी जानते हैं। तो कमेंट कीजिए, आपके माइंड में हमेशा के लिए वो बस जाएगा जो आंसर है। ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में पार्टिसिपेट कीजिए, आप लोग पार्टिसिपेट ही नहीं कर रहे हैं इसमें।
केवल गिने चुने दस बारह एस्पिरेंट हैं जो डेली इसमें पार्टिसिपेट करते हैं, बाकी और कोई करता ही नहीं है। बाकी current affairs funda को आप टेलीग्राम पर भी ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर रेगुलर वीडियो अपडेट्स और करंट क्विज हम आप सभी के लिए डालते रहते हैं। साथ ही डिस्कशन ग्रुप में आप किसी भी क्वेश्चन का सोल्यूशन पा सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर हमारे करंट अफेयर्स की प्लेलिस्ट दी गई है, इसको आप जरूर देखें, अपने दोस्तों के साथ, फेलो एस्पिरेंट के साथ हमारे करंट अफेयर्स को शेयर जरूर करें। आज का इस सेशन आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। Thank you guys.